Welcome Shilpi Ki Duniya. अगर आप नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आने वाली हर वीडियो को आप देख सकें। मैंने वेजिटेबल चॉप करके रखा है। आज मैं बनाने जा रही हूँ uttapam. इसके लिए मैंने सूजी लिया है, रवा, तीन कटोरी रवा है। जितना रवा हम लेंगे, जितनी सूजी लेंगे, उतना ही हम दही लेंगे। अगर हम तीन कटोरी रवा ले रहे हैं तो तीन कटोरी दही लेंगे। ये बहुत हेल्दी है। मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में आप झटपट इसे बना सकते हैं। ये बहुत जल्दी में बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में। ये साउथ इंडियन डिश है, तो आप लोग ज़रूर बनाइए और इन्जॉय कीजिए। देखिए, मैं तीन कटोरी दही ले रही हूँ। अब ये हम हमेशा फ्रेश दही से बनाइए, खट्टा दही से टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, तो ध्यान रखिए दही हमेशा फ्रेश होना चाहिए। अब ये गाढ़ी दही है तो इसमें हम पानी डालेंगे थोड़ा सा और इसे 10-15 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। 15-20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। देखिए ये फूल के रेडी है। अब इसमें देख लेंगे और पानी ऐड करना होगा तो फिर हम थोड़ा और ऐड करेंगे पानी। ये गाजर, ये धनिया की पत्तियाँ, ये प्याज थोड़ी थोड़ी हम रख देंगे कि ऊपर से डालें। ये कैप्सिकम, शिमला मिर्च, ये टमाटर, टमाटो और ये हरी मिर्च। अपने स्वाद के अनुसार हरी मिर्च डाल सकते हैं। अब इस मिक्सचर को मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये ना तो बहुत गाढ़ा हो और ना ही बहुत पतला। अगर गाढ़ा हो जाएगा तो क्या होगा ना कि जब हम बनाएंगे तो ये टूट टूटने लगेगा, तो अच्छे से बनेगा नहीं और पकेगा भी नहीं। बहुत ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो पकने में भी बहुत टाइम लगेगा और बहुत पतला रहेगा तो ये डोसा या चीला जैसा दिखेगा, तो थोड़ा सा मोटा थिक। देखिए मैंने फिर से पानी ऐड किया था इसलिए इसमें देख लीजिए और फिर पानी ऐड कर दीजिए अपने हिसाब से, ऐसा ही गाढ़ा रहे ये। ये देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा गोल मिर्च और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाला है। अब तवा मैं गरम करने चढ़ाई हूँ। तवा हमें अच्छे से गरम होना चाहिए। देखिए इसके बाद मैं जो बैटर्न बनाई हूँ उसे मैं डालूँगी इसमें।
देखिए, ये रोटी के साइज़ का बनेगा या उससे थोड़ा सा बड़ा पिज़्ज़ा शेप में, ना जो नॉर्मल पिज़्ज़ा का साइज़ होता है उस साइज़ का, मीडियम साइज़ का, या रोटी रोटी से थोड़ा सा बड़ा हम बनाते हैं। अब देखिए, ये थिक कर ले रही हूँ उसे थोड़ा सा मोटा। हम्म। अब इसके ऊपर मैं शिमला मिर्च, प्याज डालूँगी, जो जो मैंने सब्जी, धनिया की पत्तियाँ, हरी मिर्च, प्याज, गाजर, उसके बाद जितनी सब्जियाँ मैंने कट करके रखा था वो ऊपर से सजाएंगे। गाजर, टमाटर, धनिया की पत्ती, कोरिएंडर लीव्स, अब थोड़ी सी हरी मिर्च। अब इसे मैं ढक के एकदम कम फ्लेम पे पकाएंगे इसे, एकदम कम फ्लेम पे कि ये अच्छे से पक जाए। तो एकदम कम फ्लेम पे ढक के इसे थोड़ी देर पकाते हैं। अब ये जब ये पक जाएगा, देखिए पक चुका है, कम फ्लेम पे मैंने रख दिया था इसे। हम्म, इसे पकने में कम फ्लेम में तीन से चार मिनट लग जाएंगे। तो एकदम कम करके आप पकाना है आपको। देखिए ये पक गया है। अब थोड़ा सा इसके ऊपर मैं ऑलिव ऑयल लगा रही हूँ और ये अंदर भी हल्का सा लग जाए और इसको हल्का हल्का सा दबा दूँगी क्योंकि इसका प्याज और जो मैंने वेजिटेबल डाला था वो थोड़ा सा दब जाए। अब ये बन गया है। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। देखिए। हम्म, देखिए कितने अच्छे से ऊपर सब्जियाँ दिख रही हैं, बहुत अच्छे से, एकदम पिज़्ज़ा जैसा दिख रहा है। आप अपने हिसाब से जो सब्जियाँ पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। Thank you so much. आप लोग मेरे चैनल को ऐसे ही देखते रहिए और uttapam बना के ज़रूर खाइए।